पुंच आतंकी हमले के बाद परदार मंतरी मोदी ने उठाया बड़ा कदम भारत की विस्पोर्ट कोपरेशन को देखकर पाकिस्तानी सैना की शांसे फुली लायू अतीक और असरप की हत्या के बाद अलकाइदा ने भारत को दी सबसे बड़ी धमकी पाकिस्तान की मस्जिदों से भारत के G20 को लेकर आई डराने वाली आवाज सुनकर कांप गए मोदी आतंकी हमले के बाद रधोगा क्या बिलावल भुटो का भारत दोरा भारतिय मुसल्मानों ने अलकाइदा को दिखाई उसकी ओकात दोस्तों अतीक और असरफ हत्यमामले में बड़ी आतंकी धमकी मिली है और यह धमकी मिली है अलकाइदा की दरब से यह धमकी उस वक्त आई है जब जम्मू के पुंच डिश्ट्रिक में आतंगवादियों ने भारत के पांच जवानों को बंद गाड़ी में जलाकर सहीद कर दिया था इस हमले में तीन पाकिस्तानी आतंकी भी सामिल थे जो चीन में बने हत्यारों से भारती सैनिकों के काफिले पर हमला किये थे इस दर्दनाग घटना पर जम्मू कस्मीर के पूर्वे मुख्यमंत्री भारुक अब्दुला ने भी एक विवादी दुबयान दिया जिस पर नया घमासान चिड़ गया है फारुक अब्दुला ने कहा कि जब तक भारत और पाकिस्तान के बीच बातचीत सुरू नहीं होती ऐसे हमलों पर लगाम नहीं लगेगी लिहाजा सार्क को सक्रिय करने की जरूरत है इस घटना के बाद पूरे घाटी में ताबरतोर सर्च ओप्रेशन चलाया जा रहा है आसमान और पाताल में हंटिंग के लिए हेलिकॉप्टर के साथ ड्रोन की मदल ली जा रही है और जमीन के चप्पे चप्पे पर तलासी ली जा रही है इस पूरे अभियान को परदानमंत्री मोदी और अजी डोवाल की निगरानी में चलाया जा रहा है क्योंकि अगले माहिने ही कस्मीर में दुनिया भर के निता G20 मीटिंग अटेंड करने के लिए आने वाले है बताया जा रहा है कि पाकिस्तानी कपजेवाले कस्मीर के रास्ते से पुन्च हमले को अंजाम देने वाले आतंकियों ने घुसपेट की थी आसपडोस की गावों में आतंकी छिपे हुए थी आतंकी हमले की जिम्मेदारी पीपूल्स एंटी फासिष्ट फ्रंड यानि PAFF के नाम के आतंकी संगठन ने ली है PAFF पाकिस्तान बेष्ट आतंकी संगठन जे से महमत का ही बदला हुआ रूप है इससे पहले भी जम्मू कस्मीर में कई आतंकी हमलों में इस संगठन का नाम सामने आ चुका है कई लोगों के अनुसार पुंच हमले का बदला लेने के लिए G20 मीटिंग के बाद भारतिय सेना पाकिस्तान में घुसकर बड़ी श्ट्राइक या ओप्रेसन कर सकती है भारतिय जवानों के साथ ये घटना तब हुई जब भारत और पाकिस्तान की रिस्ते सुधारने के लिए पाकिस्तान की विदेशमंतरी बिलाबल भुट्टो SEO मीटिंग में 4 मई को भारत आने वाले हैं पिछले 12 साल में ये पहला ऐसा मोका है जब पाकिस्तान का कोई विदेशमंतरी भारत आ रहा है जानकार बताते हैं कि अगर पाकिस्तान SEO मीटिंग अटेंड करने भारत नहीं आएगा तो भारत रूस के साथ साथ चीन को भी नाराज कर देगा उनका मानना है कि भारत ने पाकिस्तान को हर मामले में वर्ल्ड लेवल पर आइसोलेट कर दिया है ऐसे मैं गोवा में आयुजीत SEO मीटिंग को अटेंड ना करके पाकिस्तान इबाफीस से आइसोलेट हो जाएगा जिससे भारत को बड़ा फाइदा होगा यह भी संबव है कि पाकिस्तान इस मीटिंग में भारत आकर कस्मीर मुद्बे पर भारत को ही आइना दिखाने की कोशिश करने लगे वहीं दोस्तों जम्मु कस्मीर के पूर्वे पुलीस चीफ का मानना है कि इस आतंकी हमले को देखते वे बिलावल घुटो के भारत यात्रा को तुरंत कैंसिल कर देना चाहिए दूसरी तरफ देखा जाए तो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री शाहबाद जो सरीव को एक बड़े युद्ध का डर सतारा है जबकि उनके पास इस वक्त युद्ध लड़ने को पैसे और सामगरी नहीं है लेकिन उनकी सैना और उनके आतंकी भारत को बड़े युद्ध में कूतने के लिए बार बार उक्षा रहे है 2019 में जब कस्मीर के अंदर से भारत में धारा 370 को हटाया है उसके बाद से ही भारत पाकिस्तान की रिष्टे तीखे हो गए थे लेकिन अब पाकिस्तान अपनी आर्थिक मजबूरी को देखते वे भारत से रिष्टे सुधारना चाता है कई आतंकी संगठन भारत और पाकिस्तान की बीच मधूर संबंद देखना नहीं चाते इसी वज़े से वे लगातार हमले करते हैं और धमकियां देते रहते हैं कई रिपोर्ट के नुसार ये खबरे सामना रही है कि जम्मू कस्मीर से सटे पीयोके के इलाकों में पाकिस्तानी मस्जितों से बहत खतरनाक आवाज सुनाई दे रही है इस वक्त भारत के जम्मू कस्मीर में हो रहे G20 मीटिंग के कान पूरा पाकिस्तान बोखलाया हुआ है उसके आयसाई अधिकारी और आतंवादियों के साथ एकसाद मिलकर भारत में आयोजी G20 सम्मेलन को ऐस अपल बनाने के लिए ताकत को पूरी तरह से जोंग दिया है जबसे भारत में जम्मू कस्मीर में G20 मीटिंग की घोशना की है उसके बाद से उसे पाकिस्तानी मस्जितों से जहरीले बयान सुनाई दे रहे है वहां की मस्जितों में पाकिस्तानी युवाओं को भड़काया जा रहा है और उन्हें जीहाद के नाम पर कस्मीर में धमाका करने के लिए उक्षाया जा रहा है मस्जितों के लावडी स्पीकर से आवाज आ रही है कि सीमित समय के लिए जो कोई भी नोजवान कस्मीर जाकर धमाका करेगा उसके लिए हत्यार पैसे और शुविधाओं की अरेंजमेंट की जाएगे कस्मीर के अंदर मई के महिने में G20 के इवेंट आयूजित किया रहे है और इसी इवेंट में रंग में भंग डालने की तैयारी ISI और पाकिस्तानी फोज़ कर रही है गुरुवार को इसी के चलते सेना की गाडी पर आतंकियों ने हमला किया और अब बड़ी संख्या में आतंकी पियोके से अलोशी पार कर कस्मीर में दाकिल होने की तयारी में हैं दोस्तों पाकिस्तान अपनी इनी कर्टुतों के कार्ण आज वे रोटी और दाल के लिए तड़प रहा है आज भारत के हिंदू और मुसल्मान सुक्चैन से जी रहे हैं यह पाकिस्तान से देखा नहीं जाता वे बार बार घात लगा कर भारत के हिंदू और मुसल्मानों को लड़वाना चाते हैं और उनकी हत्या कराकर उन्हें खुसी मिलती है तो अधर दोस्तों अमेरिका जैसे ताकतवर देश को घुटने पर लाने वाला खत्रनाक आतंगवादी संगठन अलकाइदा ने साथ पन्नों की मेगजीन जारी कर कहा की अतीक असरफ हत्याकान का बदला लेंगे कोक्यात आतंगी संगठन की जिद्धमकी की बाद जांच अजेंसियां हाई अलर्ट पर आ गई है अलकाइदा के संगठन ने बियाहार हिंसा में जैसीरी राम के नारों के साथ कुरान और मदरसों को जलाने अतीक वे असरफ का नाम लिये बिना उत्तरपरदेश में टीवी कैमरों के सामने मुसल्मान की हत्या राजस्तान में मस्जीतों पर भगवा जंडे लहराने का भी जिक्र कतिवे धमकी दी है अलकाईदा ने पत्तर जारी कतिवे सभी को ईद की बढ़ाई दी और साथ में मुसल्मानों के साथ हो रही ना इंसाफी की खिलाब धमकी दी है माना जा रहा है कि अगर अलकाईदा भारत में कोई बड़ा धमाका करता है तो भारत फिर से पाकिस्तान में घुसकर बड़ी स्ट्राइक करेगा इससे साफतोर पर मोदी को फायदा होगा और वे एक बार फिर से 2024 में प्रधानमंत्री बन जाएंगे अलकाईदा ने पिछले साल भी भारत में आतम घाती हमला करने की धमकी दी थी पेगंबर महमद पर की गई कथिति ठिपणियों को लेकर अलकाईदा ने कहा था कि हम पेगंबर की गरिमा के लिए लटने को तयार है इस धमकी के बाद उत्तरपरदेश में इंटरनेट मीडिया की निगरानी बढ़ाने के साथी सभी जिलों में अलर्ट किया गया है यूपी के स्पेसल डीजी प्रसांद कुमार का कहना है कि पत्तर की परमानिक्ता के बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता इंटरनेट मीडिया पर ऐसा पत्तर कहां से आया इसकी जान चिकराई जाएगी अलकाईदा की धमकी से भारत में मुश्निम समाज के लोग खासे गुस्से में है इस तान ये लोगों को लगता है कि अलकाईदा ने इस तरह की बयानबाजी करके उनके आंतरिक मामलों में दखल दिया है लोगों ने कहा कि केंदर सरकार आतंकी संगठन को इसका माकूल जवाब देगी मुसलमान भी वतन परस्त है और हमेशा अमन्चैन के लिए खड़े रहने वालों में भी है इस पूरी खबर के बारे में आपकी क्या राई है हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताए और वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करे धन्यवाद जैहिंद